Hello everyone, hello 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 hello. मुझे थोड़ा सा समय दो, मैंने एकदम से एक क्लास प्लान करी है, तो मैं जो अपना ग्रुप बना हुआ है बच्चों का जो रेगुलरली इस चैनल के ऊपर कंटेंट देखते हैं, मैं उनके साथ में इस वीडियो की लिंक शेयर कर देता हूँ। मुझे खुद को ही नहीं मिल रही इस वीडियो की लिंक। हाँ, अब मिल गई। <laughs> कैसे हो आप सब लोग? अ, अगर कोई बच्चा कमेंट के अंदर मुझसे जुड़ चुका है तो मुझे बता सकता है क्या मेरी आवाज़ क्लियर है, मेरी आवाज़ अच्छे से सुनाई दे रही है, और क्या आपको बिल्कुल एकदम वीडियो अच्छे से दिखाई दे रहा है? अगर कोई बच्चा जुड़ चुका है तो फटाफट से बता दो, मैं इसको शेयर कर देता हूँ। अच्छा, आवाज़ वगैरह तो क्लियर आ रही है, खैर आवाज़ वगैरह क्लियर है। हम्म, hello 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 hello. तो वेरी गुड आफ्टरनून बच्चों। अ, एकदम से मैंने क्लास को प्लान किया है बिकॉज मैं इसको टाले जा रहा था, टाले जा रहा था, टाले जा रहा था, और मैंने ये डिसाइड कर लिया था कि जिस दिन मेरा मूड होगा उस दिन मैं लाइव जाऊंगा और बच्चों को लाइव पढ़ाऊंगा, और बिल्कुल उस तरीके से पढ़ाऊंगा जैसा मैंने आज से पहले कभी नहीं पढ़ाया। <laughs> मतलब आज से पहले आप सभी लोगों ने देखा होगा कि मैं प्रॉपरली मेरे नोट्स वगैरह बना के तैयार रखता हूँ और फिर उन्हीं के थ्रू आपको पढ़ाता रहता हूँ। इस बार मैंने डिसाइड किया था कि यार आखिरी की जो दो क्लासेस हैं वो बिल्कुल एकदम रॉ होनी चाहिए, मतलब एक तरीके से बच्चों को ऐसा फील हो कि हाँ यार सर बिल्कुल सामने बिठा के पढ़ा रहे हैं, राइट? ठीक है सर, ये आज खत्म हो जाएगा या एक और लेक्चर होगा? एक और लेक्चर होगा हमारा, ठीक है, उसके अंदर हम लोग डॉपलर इफेक्ट के बारे में पढ़ेंगे and that's how we will complete this miracle series. और वो भी शायद आपका जल्द ही होगा, मतलब आज हो सकता है रात में मैं उस लेक्चर को रख दूं क्योंकि आज मेरा सच में मूड कर रहा है इस चैनल के ऊपर पढ़ाने का, ठीक है ना, और या फिर कल होगा, दोनों में से किसी एक दिन होगा। तो बच्चों आ, स्वागत है। आई होप आप सभी लोगों को मेरी आवाज़ अच्छे से सुनाई दे रही होगी हमारी प्यारी Miracle series के अंदर, जो कि बिल्कुल अपने एंड की तरफ बढ़ चुकी है। हमने 45 Videos के अंदर डिसाइड किया था कि हम पूरा का पूरा सिलेबस खत्म करेंगे और ये फोर्टी फोर्थ वीडियो है।
तो एक तरीके से इस चैनल के ऊपर मैंने एक मुहिम स्टार्ट करी थी कुछ दिन पहले कि यार पूरा का पूरा सिलेबस जो है वो बच्चों को फ्री के अंदर अवेलेबल करवाया जाए। मैंने स्टार्ट किया, बच्चों ने काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्ड भी किया, लेकिन कहीं ना कहीं बीच में जाके बच्चे मेरे साथ में चल नहीं पाए। मतलब ऐसा होता है ना कि आ, बच्चों ने रिस्पॉन्ड करना कम कर दिया तो फिर मैंने भी वीडियोस की फ्रिक्वेंसी घटा दी एंड एक वो नेगेटिव साइकिल स्टार्ट हो गया और उसकी वजह से हमारी सीरीज जो है वो स्ट्रेच होती चली गई। फिर उसके बाद में एक समय ऐसे भी आया कि मैंने डिसाइड कर लिया कि यार अब बिल्कुल दिल से पढ़ाया जाएगा, यानी कि जब मूड करेगा तब पढ़ाएंगे, है ना। तो मैं यहाँ पर जब आपको पढ़ाने आता हूँ तो लिटरली मेरे दिमाग में ये नहीं होता कि कितने बच्चे लाइव देख रहे हैं कितने नहीं देख रहे, ठीक है ना। पहले बहुत अफेक्ट करता था बट अभी नहीं करता, क्योंकि अभी मेरा सच में पढ़ाने का मन है। तो मेरे को बस ये था कि मुझे जाके पढ़ाना है, ठीक है। बट स्टिल अगर आप चाहते हो तो आप इस स्ट्रीम को शेयर कर सकते हो अपने दोस्तों के साथ में, अपना कोई स्टडी ग्रुप आपने बना रखा है। अच्छा लगेगा अगर ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस सीरीज के साथ में जुड़ेंगे तो, और लाइव इसे देखेंगे तो, राइट। आज का जो हमारा लेक्चर होगा उसके अंदर हम लोग Standing Waves के बारे में बात करेंगे, है ना। कैसे स्ट्रिंग्स के अंदर एंड Organ Pipe के अंदर Standing Waves प्रोड्यूस होती है। हम लोग बहुत सारे प्रैक्टिकल फिनोमिना के बारे में बात करेंगे जो कि Standing Waves के ऊपर है। जैसे आपके सारे के सारे म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स जो हैं वो Standing Waves के ऊपर बेस्ड है, राइट। फिर हम लोग Sonometer, Resonance Tube, ये कुछ प्रैक्टिकल डिवाइसेस हैं जो कि आप अपनी क्लासेस के अंदर यूज करते हो, उनके बारे में भी बात करेंगे। ट्राई करेंगे कि इस टॉपिक को इस तरीके से कवर किया जाए कि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। मतलब ये टॉपिक ऐसा है ना कि लोगों को समझ में आता नहीं है, है ना। तो मैंने बिल्कुल मैंने बताया ना आपको, बिल्कुल जीरो से मैं आपको पढ़ाऊंगा Standing Waves। हमारी सीरीज का टारगेट है आपका फियर ऑफ फिजिक्स रिमूव करना। तो आप अगर दिल से देखोगे Miracle series के वीडियोस तो आपको एहसास हो जाएगा कि इस सीरीज के अंदर कुछ कुछ डिफरेंट है, राइट। बाकी बोर्ड्स, NEET, आईआईटी, किसी भी एग्जाम की आप प्रिपरेशन कर रहे हो, आप लोग इस सीरीज को यूज कर सकते हो। चलो स्टार्ट करते हैं, राइट। चलो बच्चों, शेयर कर देना, लाइक कर देना, अच्छा लगेगा। चलो स्टार्ट करते हैं, ठीक है। मैंने अपनी तरफ से खुद ने भी शेयर किया है, मतलब मेरा एक छोटा सा ग्रुप बना हुआ है जिसके अंदर 20-25 रेगुलर पढ़ने वाले स्टूडेंट जुड़े हुए हैं। मैंने उसके अंदर में शेयर किया है। मतलब अगर वो नहीं आ रहे देखने <laughs> तो फिर मैं उम्मीद नहीं करता कि कोई और देखने आएगा, ठीक है। तो अब सारी उम्मीदों को साइड में रख के पढ़ाना स्टार्ट करते हैं दिल से। चलो कोई दिक्कत नहीं है। तो सबसे पहले अपन बात करते हैं Standing Waves के बारे में। क्या होती है Standing Waves? है तो वेव्स, बट नाम रखा गया है स्टैंडिंग। स्टैंडिंग का मतलब होता है जो खड़ी हुई है, जो एनर्जी को एक जगह से दूसरी जगह पर ट्रांसफर नहीं कर रही। भाई साहब आपको लगेगा कि सर शुरुआत में जब आपने वेव्स के बारे में बताया था तो आपने बताया ही यही था कि wave is a mode of transfer of energy.
फिर मैंने आपको वहां पर यह भी बताया था कि wave is nothing but a collection of particle doing simple harmonic motion in a pattern, right? So आज हम थोड़ा सा उस डेफिनेशन को और ब्रॉड करने वाले हैं। आज हम लोग Standing Waves के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहले तो आपको नेसेसरी कंडीशन ध्यान रखनी है। मैं ऑलरेडी बता चुका हूं पिछली क्लास के अंदर, बट एक बार वापस से बता देता हूं। तो सबसे पहले अगर हम बात करें कि Standing Waves कब, कब बनती है, सबसे पहला पॉइंट अगर लें कि Standing Waves आपकी कब बनती है, Standing Waves कब बनती है, ठीक है, तो इसकी कंडीशन क्या होती है, कब बनेगी आपकी Standing Waves? जब आपकी दो वेव्स एक दूसरे के ऊपर सुपर इंपोज हो। दोनों वेव्स के अंदर क्या खासियत होनी चाहिए? दोनों वेव्स की फ्रीक्वेंसी सेम होनी चाहिए, बट डायरेक्शन जो है उनके प्रोपेगेशन की वो अपोजिट होनी चाहिए। तो एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट हमें पता पड़ गया कि when two waves, when two waves having same frequency, having same frequency and traveling in opposite direction, traveling in opposite direction, superimpose, superimpose on each other. ये हमारी नेसेसरी कंडीशन हो गई। अब यहीं से आपको इसकी हल्की हल्की मैथ्स समझ में आ जाएगी, हल्की हल्की मैथ्स समझ में आ जाएगी। हमने वेव्स को मैथमेटिकली लिखना सीखा था, तो अगर हम पहली वाली वेव को मान लो ये हमारी वेव वन है, इसको हम लिखते हैं y is equal to a sine omega t minus k x। मान लो इसको हम a sine omega t minus k x लिखते हैं। तो जो हमारी दूसरी वाली वेव है, ठीक है, जो हमारी दूसरी वाली वेव है वेव टू, कंडीशन क्या है? कंडीशन ये है कि आपकी वेव जो है वो अपोजिट डायरेक्शन में ट्रेवल करती हुई होनी चाहिए। अब एक बार के लिए हमारा डिस्कशन आसान रहे, अपन एम्पलीट्यूड सेम ले लेते हैं। मैं बताऊंगा कब ऐसी कंडीशन पैदा होगी, तो आपको थोड़ा समझ में आ जाएगा कि हाँ एम्पलीट्यूड को सेम लिया जा सकता है। और डायरेक्शन अपोजिट होने का मतलब क्या हो गया कि यहां पे आपने रख दिया omega t plus k x, क्योंकि मैंने आपको बताया था जब आप वेव की इक्वेशन लिखते हो तो डायरेक्शन को रिप्रेजेंट किया जाता है टाइम और एक्स के कोफिशिएंट के साइन के द्वारा। अगर दोनों का साइन अपोजिट होता है यानी कि वो पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन के अंदर ट्रेवल कर रही है, है ना, और अगर मान लो दोनों का साइन नेगेटिव होता है, दोनों का साइन सेम होता है, तो फिर वो नेगेटिव एक्स डायरेक्शन के अंदर ट्रेवल कर रही होती है। तो हमें जो कंडीशन लेनी थी वो हमने ले ली। बच्चों आ गया समझ में?
हमें जो कंडीशन लेनी थी वो ले ली, हमें जो कंडीशन लेनी थी वो ले ली कि हम sine omega t minus k x and y two का मतलब हो जाएगा a sine omega t plus k x. बोलो यहाँ तक किसी को कोई दिक्कत? बोलो यहाँ तक किसी को कोई दिक्कत? यहाँ तक किसी को कोई दिक्कत बच्चों? आ रहा है सबको समझ में? आ रहा है सबको समझ में? ये बंद कैसे बता रहा है? स्ट्रीम इसने क्लोज कैसे कर दी? ओके, मैं देखता हूँ एक बार इसको, इसको दूसरी जगह अपन खोल लेते हैं। हाँ चल रहा है अभी, सब कुछ चल रहा है। मेरे चैनल्स पे एड्स आ रहे हैं यार। <laughs> बहुत अच्छी बात है। यस, अभी सब कुछ सही चल रहा है। चलो, तो यहाँ तक किसी को कोई दिक्कत है मुझे बता दो फटाफट से। धर्मवीर, सूच, अंश, है ना, मिश्रा, प्रिया मिश्रा, किसी को कोई भी अगर दिक्कत है तो बता दो, ठीक है। अंश कह रहे हैं कि सर थोड़ा सा रेगुलर हो जाओ आप भी वीडियोस के अंदर। यार मैंने बताया ना, इस चैनल के ऊपर एक चीज खत्म हो रही है, ये Miracle series, ये NEET, ये आईआईटी, ये सब कुछ खत्म हो रहा है, NEET एटलीस्ट, ठीक है ना। अब इस चैनल के ऊपर जो भी कुछ नया स्टार्ट होगा ना, वो बहुत ज्यादा डिफरेंट होगा। मैं उसके ऊपर मतलब एक तरीके से अपने आप को प्रिपेयर करने में लगा हुआ हूँ, अपने आप को बहुत ज्यादा प्रिपेयर करने में लगा हुआ हूँ यार। अब ये जो NEET की और ये सबकी रामायण जो है वो ठीक है, वो अनअकैडमी के ऊपर चलती रहेगी, मैं अनअकैडमी के ऊपर पढ़ाता रहूंगा। अगर किसी बच्चे को पढ़ना है शुरुआत से लेके आखिरी तक तो स्टिल मैं यूट्यूब के ऊपर पढ़ा रहा हूँ, बट ठीक है, मुझे अनअकैडमी स्पॉन्सर कर रहा है वहां पर, ठीक है, मुझे आप लोगों को पढ़ाना है फ्री में और उसके लिए मुझे अनअकैडमी के द्वारा स्पॉन्सरशिप दी जा रही है। That is a complete matter, different matter. तो अगर किसी को NEET के लिए पढ़ना है, जेई के लिए पढ़ना है, तो वो डिपार्टमेंट जो है वो अब वहां पर संभाला जाएगा। इस चैनल के ऊपर कुछ कॉन्क्रीट होगा, है ना। मैंने अपनी तरफ से पूरा का पूरा सिलेबस डाल दिया, तो अब मेरा जो अगला प्लान है वो थोड़ा सा बियॉन्ड सिलेबस जाने का है, है ना। थोड़ा सा सच में फिजिक्स को सर्व करने का थोड़ा सा आइडिया है, उसके ऊपर मैं वर्क करूंगा धीरे धीरे। तो आप लोग जुड़े रहना, जुड़े रहोगे तो काफी अच्छा लगेगा। यहां तक की बात सही है। अब हमें साइन ए प्लस बी का और साइन ए माइनस बी का फॉर्मूला आता है, चलो लगाते हैं अपन। तो यहाँ पे जब अपन लगाएंगे तो ये हो जाएगा, देखो ए तो मैं कॉमन ले लेता हूं, है ना, ये हो जाएगा sine omega t cos k x, फिर minus cos omega t sine k x, है ना। मैंने किसको खोल दिया, मैंने इसको ओपन कर दिया, ये जो चीज है इसको मैंने ओपन कर दिया साइन ए माइनस बी का फॉर्मूला लगा के। सिमिलरली मैं इसको भी ओपन कर सकता हूं, इसको मैं लिखूंगा तो कैसे हो जाएगा ये, ये हो जाएगा sine omega t cos k x plus cos omega t sine k x. ठीक है बच्चों, यहां तक भी किसी को कोई दिक्कत नहीं है।
यहां तक भी किसी को कोई दिक्कत नहीं है। अब आप नोटिस कर रहे हो कि ये वाली जो टर्म है ये कैंसिल आउट हो जाएगी, ये वाली टर्म कैंसिल आउट हो जाएगी और आपकी जो रिजल्टेंट वेव मिलेगी उसकी शक्ल देखो कैसी होगी, उसकी शक्ल कैसी होगी, उसकी शक्ल होगी A twice of A cos k x times sine omega t. तो एक डिफरेंस देख रहे हो आप, जो आपकी ट्रेवलिंग वेव हुआ करती थी उसके अंदर ओमेगा टी और के एक्स एक ही ब्रैकेट के अंदर होते थे, यानी कि आपका जो पीरियोडिक फंक्शन होता था वो simultaneously time as well as position दोनों की ही फॉर्म में पीरियोडिक हुआ करता था। यहां पे आपने उनको क्या कर दिया, सेपरेट कर दिया, यानी कि ये अब ट्रेवलिंग वेव की इक्वेशन ही नहीं रही, ये तो एक पार्टिकल की इक्वेशन आ गई। इनफैक्ट बहुत सारे पार्टिकल की इक्वेशन है अभी भी, और सारे के सारे पार्टिकल सिंपल हार्मोनिक मोशन कर रहे हैं, हर पार्टिकल की पोजीशन के हिसाब से उसका एम्पलीट्यूड जो है वो डिसाइड हो रहा है। तो ये वाली जो चीज है, ये वाली जो चीज है, ये किसको रिप्रेजेंट कर रही है, पार्टिकल जिसकी पोजीशन आपको दे रखी है उसके एम्पलीट्यूड को रिप्रेजेंट कर रही है। किसको रिप्रेजेंट कर रही है, एम्पलीट्यूड को रिप्रेजेंट कर रही है। यहां तक आया सभी बच्चों को समझ में? हमने हमारी नेसेसरी कंडीशन अप्लाई करी कि दो वेव्स होनी चाहिए, एक पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन में, एक नेगेटिव एक्स डायरेक्शन में, दोनों की फ्रीक्वेंसी सेम होनी चाहिए। जब दोनों एक दूसरे के ऊपर सुपर इम्पोज करेगी तो हम तो ऐसे देख रहे थे, देखिए क्या होगा, तो हमने देखा यार कुछ अजीब ही चीज मिल गई हमें। हमें जो मिला उसके अंदर ओमेगा टी माइनस के एक्स जैसी तो कोई चीज है ही नहीं, उसमें ओमेगा टी अलग हो गया, के एक्स अलग हो गया। थोड़ा सा गौर से देखा तो हमें नजर आया कि यार ये तो एक सिंपल हार्मोनिक मोशन करते हुए पार्टिकल की इक्वेशन है जिसका एम्पलीट्यूड किसके ऊपर डिपेंड कर रहा है, एक्स के ऊपर डिपेंड कर रहा है। यानी कि अलग अलग जगह पर जो पार्टिकल होंगे, यानी कि अलग अलग जगह पर जो पार्टिकल होंगे उन सभी का एम्पलीट्यूड जो होगा वो अलग होगा। अब इसको थोड़ा सा अपन एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं, लेकिन मुझे कमेंट्स के अंदर बता दो कि यहां तक समझ में आ गया ना, यहां तक किसी को कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अगर यहां तक दिक्कत है तो मैं आपको दोबारा से एक्सप्लेन करूंगा, अदरवाइज हम आगे बढ़ जाएंगे। चलो फटाफट से बताओ, जो लोग सीरियसली देख रहे हैं वो तो बता दो कम से कम, एक दो बच्चे जो भी देख रहे हैं, ठीक है। If you have any problem यहां तक, इस जगह तक कि सर कंडीशन आपने बता दी, दो वेव्स ले ली उन कंडीशन के अकॉर्डिंग, दोनों को ऐड कर दिया, देखा क्या मिल रहा है। अब उसको अपन इंटरप्रीट करने की कोशिश करेंगे कि उससे हमें क्या समझ में आ रहा है। नहीं बताओगे तुम लोग, मतलब मैं ये मान के चलूं कि समझ में आ रहा होगा, <laughs> नहीं बताओगे, <laughs> कोई बात नहीं। क्लास इंटरेक्टिव नहीं रहती तो मजा नहीं आता यार, इंटरेक्शन होना चाहिए ना, मतलब हम्म, अब अपन क्या करते हैं, देखते हैं अलग-अलग पार्टिकल्स के बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहले अपन बात करते हैं वो पार्टिकल जो कि x is equal to zero पर है, ठीक है। हम लोग उस पार्टिकल की बात करते हैं जो कि x is equal to zero पर है, particle at x is equal to zero, इसकी बात करते हैं। तो हमारी जो रिजल्टेंट वेव है उसके अकॉर्डिंग इसकी इक्वेशन कितनी हो जाएगी, कॉस जीरो की वैल्यू कितनी होती है वन, तो ये हो जाएगी twice of A sine omega T. इसका मतलब इसका एम्पलीट्यूड कितना हो गया, इसका मतलब इसका एम्पलीट्यूड हो गया टू ए, और इसकी फ्रीक्वेंसी कितनी हो गई, एंगुलर फ्रीक्वेंसी बता दो अभी के लिए कितनी हो गई, ओमेगा, ठीक है। एंगुलर फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी आप ओमेगा अपॉन टू पाई लिख सकते हो, ठीक है ना, लिख दो ओमेगा अपॉन टू पाई, ये इसकी फ्रीक्वेंसी हो गई। दूसरे वाले पार्टिकल की बात करते हैं, एक और पार्टिकल लेते हैं अपन एग्जाम्पल के तौर पर, अपन लेते हैं particle which is at x is equal to, ध्यान देना और बहुत खास तरीके का पार्टिकल लेने वाला हूं। किस पार्टिकल की मैं बात कर रहा हूं, जिसकी पोजीशन है, जिसकी पोजीशन है, क्या रखें क्या रखें क्या रखें, ये रख लेते हैं अपन, पाई डिवाइडेड बाय टू के। अब x की जगह पाई अपॉन टू के रख के देखो, रख के देखो तो आपकी जो रिजल्टेंट इक्वेशन आएगी वो कितनी आएगी, two A cos k times x की जगह आपने रख दिया pi upon two k times sine omega t. इसका मतलब y आ जाएगा आपका two A cos pi by two times sine omega t, और cos pi by two की वैल्यू कितनी होती है जीरो, तो y हो जाएगा आपका सिंपली जीरो। यानी कि इस जगह पर जो पार्टिकल है वो सिंपल हार्मोनिक मोशन ही नहीं कर रहा। सोचो एक जगह ऐसी है जहां पर पार्टिकल सिंपल हार्मोनिक मोशन कर रहा है और एम्पलीट्यूड है उसका टू ए, और थोड़ी सी टाइम बाद में थोड़ी सी आगे चलोगे आपको तो एक पार्टिकल ऐसा मिलेगा जहां पर जो पार्टिकल है वो आपको रेस्ट पर दिखाई दे रहा है, उसका कोई एम्पलीट्यूड ही नहीं है, वो कोई किसी प्रकार की मोशन ही नहीं कर रहा। थोड़ा और आगे आओगे, एक और पार्टिकल के बारे में बात करते हैं, तो अब की बार हम ले लेते हैं particle which is at x is equal to pi upon k, इस डिस्टेंस के ऊपर जो पार्टिकल रखा हुआ है इसके क्या हालचाल चल रहे हैं। तो जब इसके हालचाल हम लोग जानेंगे तो हमें मिलेगा y is equal to two A cos pi, cos pi की वैल्यू माइनस वन होती है, तो minus two A sine omega t मिलेगा, minus two A sine omega t मिलेगा। इसका मतलब क्या हुआ कि हमारे पार्टिकल का एम्पलीट्यूड जो है वो अगेन कितना है टू ए, फ्रीक्वेंसी जो है वो अगेन कितनी है ओमेगा, upon two pi. Minus sign केवल और केवल आपको ये बता रहा है कि जो पहला पार्टिकल था उसके कंपैरिजन में जो तीसरा पार्टिकल है वो पाई फेज डिफरेंस पीछे या आगे है, दोनों तरीके से बात कर सकते हो, राइट। पाई का फेज डिफरेंस है, मतलब अगर पहला वाला पार्टिकल पॉजिटिव डायरेक्शन में एक्सट्रीम कंडीशन पर होगा तो उसी समय पर तीसरा वाला पार्टिकल नेगेटिव डायरेक्शन में एक्सट्रीम कंडीशन पर होगा। फिर जब ये नेगेटिव पे आएगा तो ये पॉजिटिव पर चला जाएगा। अभी मैं आपको पूरा का पूरा डायग्राम बता के भी एक्सप्लेन करूंगा, ठीक है बच्चों, ठीक है बच्चों। Sir will you make a batch for 2022 JEE mains, paid batch not free. बच्चों इस चैनल के ऊपर जो भी मैं बैच बनाऊंगा ना, भले ही वो जेई के लिए बनाऊं और NEET के लिए मैं डेफिनेटली कोई बैच नहीं बनाऊंगा आप, ठीक है ना, क्योंकि NEET के लिए ऑलरेडी मैं पूरा का पूरा कंटेंट पढ़ा चुका हूं। हो सकता है मैं जेई के लिए कुछ करूं यहां पर इस चैनल के ऊपर मेरी स्टाइल के अंदर, एंड वो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट होगा, है ना, उसका कोई पेड वगैरह कुछ भी नहीं होगा उसका, ठीक है ना। क्योंकि अब जब तक मैं, मुझे कहीं किसी और से स्पॉन्सरशिप मिल रही है, कहीं और से मेरी आवश्यकताएं पूरी हो रही है, तब तक मुझे पैसे वैसे के बारे में सोचने की जरूरत नहीं है। फिर कभी गरीबी आएगी तब वापस से सोचा जाएगा पैसे के बारे में। तो इस चैनल के ऊपर जो भी कुछ होगा ट्राई करा जाएगा कि वो हमेशा फ्री ही हो, है ना, पेड वगैरह कुछ भी स्टार्ट नहीं किया जाएगा इस पर, ठीक है बच्चों। चलो एक और पार्टिकल के बारे में बात कर लेते हैं, पार्टिकल नंबर फोर के बारे में बात कर लेते हैं। तो ये पार्टिकल हमारा कहां पर रखा हुआ है, at x is equal to, at x is equal to three pi upon two के। जब x की जगह थ्री पाई अपॉन टू के रखोगे तो cos three pi by two बच जाएगा, उसकी वैल्यू जीरो होती है, तो वापस से आपका जो पार्टिकल है वो स्टेशनरी पार्टिकल मिलेगा। तो आप देख रहे हो आपके different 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 particles simple harmonic motion तो कर रहे हैं, बट किसी का एम्पलीट्यूड बहुत ज्यादा है, किसी का एम्पलीट्यूड जीरो है, किसी का एम्पलीट्यूड बहुत ज्यादा है, किसी का एम्पलीट्यूड जीरो है। सारे के सारे पार्टिकल सेम फ्रीक्वेंसी के साथ में वाइब्रेट कर रहे हैं। फेज डिफरेंस की बात करें तो एक पर्टिकुलर डिस्टेंस तक पार्टिकल सेम फेज के अंदर वाइब्रेट कर रहे हैं, उसके अगले वाले चंक पर चले जाओगे तो पार्टिकल के अंदर पाई फेज डिफरेंस पैदा हो जाएगा। कुछ छोटी छोटी टेक्निकल बातें हैं, मैं उन सभी को वन बाय वन आपको दिखाना चाहूंगा अभी अगले पांच मिनट के अंदर। बट मुझे ये बता दो कि जो हमने मैथमेटिकल ट्रीटमेंट किया है ये आपको समझ में आ गया क्या? अब आपको समझ में आ गया होगा कि इस रिजल्टेंट वेव को स्टैंडिंग वेव क्यों कहा जाता है, क्योंकि नॉर्मल वेव के अंदर हर पार्टिकल अपनी वाइब्रेशन को अपने से आगे वाले पार्टिकल को ट्रांसफर कर देता है, ये अपने से आगे वाले पार्टिकल को ट्रांसफर कर देता है, ये अपने से आगे वाले पार्टिकल को ट्रांसफर कर देता है। बट यहां पर हमें एक ऐसी वेव मिल रही है जिसमें पार्टिकल अपने फिक्स्ड एम्पलीट्यूड के साथ में वाइब्रेट कर रहा है।
एक पार्टिकल अपने टू ए एम्पलीट्यूड के साथ में वाइब्रेट कर रहे हैं, उसके अगला थोड़े से कम एम्पलीट्यूड के साथ में वाइब्रेट कर रहे हैं, उससे अगला और कम एम्पलीट्यूड के साथ में वाइब्रेट कर रहे हैं। थोड़ा आगे जाओगे तो एक पार्टिकल ऐसा मिलेगा जो रेस्ट पर दिखाई देगा, ठीक है। तो पार्टिकल जो है वो अपनी एनर्जी को, अपने एम्पलीट्यूड को आगे ट्रांसफर नहीं कर रहा, जितना उसका एम्पलीट्यूड है वो उसी में खुश है, वो उसी के साथ वाइब्रेट करने में लगा हुआ है। सो हम देख रहे हैं यहाँ पर एक पार्टिकल से दूसरे पार्टिकल तक एम्पलीट्यूड का या कह लो एनर्जी का ट्रांसफर होते हुए हमें नजर नहीं आ रहा। And that's why this particular effect is called standing wave. बहुत सारे बच्चे हैं, मुझे पता है, मैं नॉर्मली जब बच्चों को पढ़ाता हूँ बच्चे ऐसे गर्दन हिला देते हैं ऐसे, हाँ सर आ गया आ गया समझ में, क्योंकि उनको नॉर्मली फॉर्मूलाज वगैरह से मतलब होता है, लेकिन वो असल में समझ ही नहीं पाते कि स्टैंडिंग वेव कहा क्यों जाता है। और मैं बच्चों की बात नहीं कर रहा, मैं इवन टीचर्स की बात कर रहा हूँ। एक फिजिक्स का टीचर आपको सब कुछ पढ़ा जाएगा, ये फॉर्मूला फलाना फॉर्मूला ढिमका, ये वो फलाना ढिमका, और उसको सच में नहीं पता कि स्टैंडिंग वेव का मतलब क्या है। मैंने, मैंने देखे मेरी लाइफ में ऐसे टीचर्स भी देखे, बहुत फेमस टीचर्स भी देखे, राइट। तो अब मुझे आपको ये बताना है क्या आपको यहाँ तक समझ में आ गया, फिर अपन थोड़ा सा और डिटेल के अंदर जाएंगे यहाँ पर। चलो बताओ, यहां तक समझ में आ गया आप लोगों को? यहां तक समझ में आ गया आप लोगों को? जल्दी से बताओ कमेंट्स के अंदर। कोई भी बच्चा अगर सीरियसली देख रहा है तो, कोई भी एक बच्चा बता दो यार, कोई तो बता दो, कोई तो देख रहा होगा, ऐसा नहीं है कि कोई भी ना देख रहा हो। आगे चलते हैं, ठीक है, आगे चलते हैं, एक और पेज ऐड करते हैं। हम्म, तो अब क्या हुआ, तो हमने जो डिस्कशन किया है ना उसको हम एक बार प्लॉट करने की कोशिश करते हैं। तो हमें जो रिजल्टेंट वेव मिलेगी, हमें जो रिजल्टेंट वेव मिल रही है वो देखो कैसी दिखाई देगी। हमें जो रिजल्टेंट वेव मिली है अगर उसको अपन दिखाना चाहें तो हमने जो जो पार्टिकल्स लिए हैं वो ले लेते हैं। हमने एक पार्टिकल लिया था x is equal to zero पर, हमने एक पार्टिकल लिया था x is equal to pi upon two के डिस्टेंस पर, हमने एक पार्टिकल लिया था x is equal to pi upon के डिस्टेंस पर, हमने एक पार्टिकल लिया था x is equal to three pi upon two के डिस्टेंस पर, और हमने एक पार्टिकल लिया था x is equal to two pi upon के डिस्टेंस पर, ठीक है ना। ऐसे हमने पांच पार्टिकल्स लिए थे। हमने देखा था किसी पर्टिकुलर समय के ऊपर ये आपको टू ए एम्पलीट्यूड के साथ में वाइब्रेट करता हुआ नजर आ रहा था, तो इसका एम्पलीट्यूड कितना हो जाएगा, टू ए।
दोनों तरफ बता देता हूं मैं। एरो का मतलब है ये वाइब्रेट करता हुआ नजर आ रहा है टू ए एम्पलीट्यूड के साथ। फिर ये वाला पार्टिकल आपको रेस्ट पर नजर आ रहा था, ये वाला पार्टिकल भी टू ए एम्पलीट्यूड के साथ में वाइब्रेट करता हुआ नजर आ रहा था, बट मैंने पहले नीचे वाला एरो बनाया है। इसका मतलब ये है कि जब पहला वाला पार्टिकल अपवर्ड डायरेक्शन में होगा, दूसरा वाला डाउनवर्ड डायरेक्शन में होगा, बट क्योंकि हम पूरा का पूरा वाइब्रेशन दिखा रहे हैं तो मैंने दोनों एरोज बना दिए। फिर ये हमें रेस्ट पर दिखाई देगा एंड फिर इसके साथ में ऐसा होगा कि ये टू ए एम्पलीट्यूड के साथ में क्या कर रहा होगा, वाइब्रेट कर रहा होगा। अगर बीच वाले पार्टिकल्स को बनाएं तो बीच में आपको कोई एक पार्टिकल ले लो, यहां पर ऐसा मिलेगा जिसका एम्पलीट्यूड कम होगा। कितना एम्पलीट्यूड हो जाएगा इसका एम्पलीट्यूड थोड़ा सा कम बना दिया आपने। एक और पार्टिकल ले लो, थोड़ा और कम हो गया आपका एम्पलीट्यूड, ठीक है। तो आप नोटिस करोगे कि आपके पार्टिकल्स का जो एनवेलप है, अगर वो आप ड्रॉ करने की कोशिश करोगे तो आपको कुछ ऐसा एनवेलप मिलेगा, ठीक है, इस तरीके का, ठीक है। तो इसी तरीके से आप डिफरेंट डिफरेंट पार्टिकल्स ले सकते हो और इन सभी को ड्रॉ कर सकते हो। तो जब आप ड्रॉ करोगे तो आपको इस तरीके का एनवेलप मिलेगा, इस तरीके का एनवेलप मिलेगा, ठीक है। तो ये मैंने पार्टिकल्स का एनवेलप यहां पर ड्रॉ कर दिया। मेरी ड्राइंग अच्छी है क्या यार बच्चों? सुंदर लगती है क्या मेरे बनाए हुए डायग्राम? आपको ये बताओ कैसे लगते हैं? सुंदर ही लगते होंगे यार, मुझे ऐसा लगता है। अच्छा, यहां पर जो पार्टिकल मैक्सिमम एम्पलीट्यूड के साथ में वाइब्रेट कर रहा है उसको बोला जाता है एंटीनोड। तो ये वाला जो पार्टिकल है इसको बोला जाता है एंटीनोड, और जो पार्टिकल रेस्ट पर है उसको बोला जाता है नोड। तो आपको कॉन्जिक्यूटिव मिलेंगे, फिर आपको एक एंटीनोड मिलेगा, फिर आपको एक नोड मिलेगा, एंड फिर आपको क्या मिलेगा, एक एंटीनोड मिलेगा। एंटीनोड का मतलब क्या होता है? एंटीनोड का मतलब क्या होता है? एंटीनोड का मतलब होता है particle with amplitude, particle with amplitude two A, मतलब टू ए लिख रहा हूं यहां पर, मैक्सिमम एम्पलीट्यूड के साथ में जो पार्टिकल वाइब्रेट करते हैं उनको अपन एंटीनोड बोलते हैं। और नोड का मतलब क्या होता है? नोड का मतलब होता है particle with amplitude, particle with amplitude zero. Zero का मतलब हो गया मिनिमम एम्पलीट्यूड के साथ में वाइब्रेट करने वाले पार्टिकल। आप नोटिस कर रहे हो, आप नोटिस कर रहे हो कि एक एंटीनोड और एक नोड के बीच की जो डिस्टेंस है, ठीक है, एक एंटीनोड और एक नोड के बीच की जो डिस्टेंस है वो कितनी नजर आ रही है आपको? वो नजर आ रही है पाई अपॉन टू के। कितनी नजर आ रही है? पाई अपॉन टू के। हम अगर चाहें तो इसको ऐसे लिख सकते हैं टू पाई अपॉन के डिवाइडेड बाय फोर। मैंने टू से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दिया। ऐसा लिखने से फायदा क्या हुआ, ये जो टू पाई अपॉन के है it is nothing but lambda, तो लैम्डा डिवाइडेड बाय फोर। तो हमें एक फैक्ट पता पड़ गया कि जब भी हम Standing Waves के बारे में बात करते हैं, हमें डायरेक्ट दिख रहा है, हमें दिख रहा है कि एक एंटीनोड और उसके जस्ट अगला जो नोड होता है उन दोनों के बीच की डिस्टेंस हमेशा कितनी होती है, लैम्डा डिवाइडेड बाय फोर होती है। आप चाहो तो लैम्डा को फ्रीक्वेंसी और स्पीड की टर्म्स में भी लिख सकते हो, है ना। देखो जो फ्रीक्वेंसी होती है वो होती है speed divided by lambda, speed divided by lambda. तो लैम्डा किसके बराबर हो जाएगा, स्पीड डिवाइडेड बाय फ्रीक्वेंसी। तो इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो, speed divided by four times frequency. ये हमेशा ध्यान रखना है, एक एंटीनोड और नोड के बीच की जो डिस्टेंस होती है वो हमेशा किसके बराबर होती है, किसी भी फॉर्म में लिख सकते हो, आइदर लैम्डा बाय फोर याद रख सकते हो या speed divided by four times frequency ये याद रख सकते हो, ठीक है। इसी तरीके से कोई पूछे कि बताओ एक एंटीनोड और एंटीनोड या फिर एक नोड और अगला जो नोड है इसके बीच की डिस्टेंस कितनी होती है, ये भी आपको डायग्राम के अंदर दिखाई दे रहा है। कितनी डिस्टेंस नजर आ रही है, pi divided by के, जस्ट डबल, डबल का मतलब हो जाएगा लैम्डा डिवाइडेड बाय टू या कह लो speed divided by, speed divided by twice of frequency. ये भी बात सभी लोगों को समझ में आ गई होगी, ये भी बात सभी लोगों को समझ में आ गई होगी। आपने नोटिस करा होगा कि ये वाला जो पार्टिकल है और ये वाला जो पार्टिकल है, इन दोनों के बीच में जितने भी पार्टिकल है वो सेम फेज के अंदर है। सेम फेज का मतलब है सारे के सारे पार्टिकल एक साथ ऊपर जा रहे हैं, फिर एक साथ जीरो पर आ रहे हैं, फिर एक साथ नीचे जा रहे हैं, फिर जीरो पर, फिर एक साथ ऊपर, फिर यहां पर, फिर जीरो पर, फिर एक साथ नीचे ऊपर, इस तरीके से। तो दो नोड्स के बीच के जितने भी पार्टिकल्स होते हैं, दो नोड्स के बीच के जितने भी पार्टिकल्स होते हैं वो हमेशा सेम फेज के अंदर वाइब्रेट करते हैं। दो नोड्स के बीच के जो पार्टिकल्स होते हैं वो हमेशा सेम फेज के अंदर वाइब्रेट करते हैं, ठीक है। तो ये फैक्ट भी हमें पता पड़ गया। All particles, all particles between between two nodes vibrate vibrate in same phase. ठीक है, और तुम अगले पेयर ऑफ नोड पर चले जाओगे, ठीक है, all particles between two nodes next to it, next to it vibrate in same phase, vibrate in same phase but have pi phase difference, pi phase difference with respect to the preceding ones. ये बात सभी लोगों को समझ में आ गई? ये लोगों को सम, ये बात सभी लोगों को समझ में आ गई? दो नोड्स के बीच में जितने भी पार्टिकल होंगे वो सेम फेज के अंदर होंगे। तो यहां से लेके यहां तक के जितने भी पार्टिकल हैं वो सेम फेज के अंदर हैं, यहां से लेके अगले नोड तक के जितने भी पार्टिकल है वो सेम फेज के अंदर है, यहां से लेके यहां तक के जितने भी पार्टिकल है वो सेम फेज के अंदर है। बट यहां पर जो पार्टिकल्स हैं उनको तुम यहां पर जो पार्टिकल्स हैं उनसे कंपेयर करोगे, एक ग्रुप को अगले ग्रुप से, अगले को अगले से कंपेयर करोगे तो आपको पाई फेज डिफरेंस नजर आएगा। मतलब एक ग्रुप के अंदर अगर सारे के सारे पार्टिकल ऊपर जा रहे हैं तो जो अगला ग्रुप होगा उसमें सारे के सारे पार्टिकल नीचे जा रहे होंगे, अगले ग्रुप में सारे के सारे पार्टिकल ऊपर, अगले में सारे के सारे पार्टिकल नीचे। यहां तक की बात आ रही है सभी बच्चों को समझ में? तो ये छोटे-छोटे पॉइंट्स हैं जो बच्चों आपको ध्यान रखने हैं, क्योंकि डायरेक्ट क्वेश्चंस के अंदर पूछ लिए जाते हैं। <clears throat> डायरेक्ट क्वेश्चंस के अंदर पूछ लिए जाते हैं। यहां तक की बात आ गई समझ में? <clears throat> यहां तक की बात आ गई समझ में? अब एक और बात यहां पर समझने लायक है कि हम जब Standing Waves की बात करते हैं तो हमें दो वेव्स चाहिए होती है, एक एक डायरेक्शन में चलती हुई और दूसरी दूसरे डायरेक्शन के अंदर चलती हुई, अपोजिट डायरेक्शन के अंदर चलती हुई। और ऐसा तो केवल और केवल तभी पॉसिबल हो पाएगा जब आपकी इंसिडेंट वेव रिफ्लेक्ट होके वापस से लौट रही हो। तो अगर हमें प्रैक्टिकली ढूंढना हो कि प्रैक्टिकली हमें Standing Waves कहाँ मिलेंगी, तो हमें प्रैक्टिकली Standing Waves कहाँ पर मिलती है? एक स्ट्रिंग के अंदर, एक ऐसी स्ट्रिंग जिसको दोनों एंड्स पर आपने बांध रखा है। ऐसी स्ट्रिंग के अंदर आप क्या करोगे, जैसे ही किसी वेव को ट्रेवल करवाओगे तो उस वेव का रिफ्लेक्शन होगा और रिफ्लेक्टेड वेव जो होगी वो अपोजिट डायरेक्शन में ट्रेवल करती हुई होगी और फिर वहां पर आपको स्टैंडिंग वेव बनती हुई नजर आएगी। ठीक है, ऐसे ही अगर आप साउंड वेव के बारे में बात करते हो तो आप Organ Pipe लोगे जो कि एक एंड पर बंद है या फिर दोनों ही एंड्स पर खुला हुआ है, उसके अंदर जब साउंड ट्रेवल करेगा तो अंदर और बाहर हल्का सा प्रेशर डिफरेंस होने की वजह से उसका रिफ्लेक्शन होगा दोनों एंड्स पर या एक एंड पर जहां पर भी आपका पाइप खुला हुआ है, और वहां पर भी आपको Standing Waves नजर आएंगी, साउंड वेव की फॉर्म में स्टैंडिंग वेव नजर आएगी, राइट। तो ये दो एग्जाम्पल हमारे सिलेबस के अंदर है, तो इन दोनों को अपन अलग अलग कंसीडर करते हुए पढ़ेंगे। तो पहले तो मुझे बता दो कि सर विदाउट एग्जाम्पल, मतलब हम अभी स्ट्रिंग के अंदर स्टैंडिंग वेव की बात नहीं कर रहे, हम लोग Organ Pipe के अंदर स्टैंडिंग वेव की बात नहीं कर रहे, हम लोग शुद्ध स्टैंडिंग वेव के बारे में बात कर रहे हैं, standing wave as a concept, वो हमें समझ में आ गया, वो आपने अच्छे से समझा दिया, कंडीशन बता दी, एग्जैक्टली आपने बता दिया कि किस तरीके से आपको स्टैंडिंग वेव मिलती है, स्टैंडिंग वेव क्यों कहा जाता है दिखा दिया, और उसके बारे में जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है वो बता दिए। कोई बच्चा अगर लाइव है तो मुझे बता दो फटाफट से, ठीक है, ताकि हम लोग आगे बढ़ सकें। मैं देख लूं हालात कितने बुरे हैं। हालात बहुत बुरे हैं, बहुत बुरे हैं हालात। यार लाइक शेयर कर दो ना यार, <laughs> क्या चाह रहा है तुम्हारा? तुम्हारे लाइक और शेयर करने से मेरा भला हो जाएगा यार थोड़ा सा। और कमेंट भी कर दो अगर कर सकते हो तो, कमेंट भी कर सकते हो। कोई है? कोई है? कोई है? कोई है? कोई है? कोई है? बताओ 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 बताओ, क्या कोई है? क्या कोई है? क्या कोई है? क्या कोई है? इस गरीब से पढ़ने वाला, इस गरीब से पढ़ने वाला, इस गरीब से पढ़ने वाला कोई बच्चा है? कोई बच्चा है? कोई बच्चा है? किसको पढ़ा है यार? कोई प्रेजेंट ही नहीं है, किसको पढ़ा है? आय हाय। हम्म, कृतिका के अलावा कोई और प्रेजेंट है तो रिप्लाई क्यों नहीं करते यार तुम? <laughs> चलो बढ़िया, प्रेजेंट है बच्चे। एक बच्चा भी प्रेजेंट होगा तो उसको भी पढ़ा देंगे यार, कोई दिक्कत नहीं है। आगे बढ़ते हैं। स्टैंडिंग वेव क्या है, उसकी कंडीशन क्या है, कैसे बनती है, क्यों स्टैंडिंग वेव कहा जाता है, एक स्टैंडिंग वेव की डिफरेंट डिफरेंट प्रॉपर्टीज क्या होती है, एंटीनोड क्या होता है, नोड क्या होता है, एंटीनोड और नोड के बीच की डिस्टेंस कितनी होती है, दो एंटीनोड्स के बीच की डिस्टेंस कितनी होती है, दो नोड्स के बीच की डिस्टेंस कितनी होती है, ये सारी की सारी बातें हम लोगों ने कवर कर ली। अब अपन चलते हैं स्टैंडिंग Waves के बारे में बात करने के लिए इन स्ट्रिंग। तो अभी हम बात कर रहे हैं Standing Waves in string.
ठीक है, fixed at, fixed at both ends. अब ये कंडीशन आपको बहुत सारी जगह पर दिखाई देगी बच्चों। कहां कहां दिखाई देगी? जितने भी आपके स्ट्रिंग बेस्ड म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स हैं, जितने भी आपके स्ट्रिंग बेस्ड म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स हैं, वहां पर आपको ये कंडीशन दिखाई देगी। क्या कंडीशन दिखाई देगी? कि वहां पर आपने एक स्ट्रिंग को दोनों एंड्स पर टाइट करके फिक्स कर दिया होगा, बांध दिया होगा, और उस स्ट्रिंग को आप जैसे ही वाइब्रेट करते हो तो आपको कुछ साउंड सुनाई देता है, मतलब वो स्ट्रिंग वाइब्रेट करती है और उसकी वजह से फिर आपको साउंड सुनाई देता है। तो एक बहुत कॉमन एग्जाम्पल हो गया। आपसे कोई पूछे कि बताओ स्ट्रिंग बेस्ड म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट किस प्रिंसिपल के ऊपर वर्क करते हैं, तो अब आपके पास में आंसर है कि स्ट्रिंग बेस्ड म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट के अंदर एक स्ट्रिंग को दोनों एंड्स पर बांध दिया जाता है और फिर उसके अंदर जब आप उसको वाइब्रेट करने की कोशिश करते हो तो कुछ फिक्स्ड फ्रिक्वेंसीज ही बाहर निकलती है, हर फ्रिक्वेंसी बाहर नहीं निकल सकती। तभी तो म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट बनता है। अगर कुछ भी बजने लग जाए तो फिर वो इंस्ट्रूमेंट थोड़ी ना होगा, फिर तो वो नॉइस होगा, है ना। तो देखते हैं अपन, थोड़ा डिटेल में देखते हैं। तो हमने क्या करा, एक स्ट्रिंग को लिया और उसको दोनों ही एंड्स पर हमने क्या कर दिया, फिक्स कर दिया। दोनों ही एंड्स पर हमने फिक्स कर दिया। अब इसका मतलब क्या हुआ कि जैसे ही हमने स्ट्रिंग को दोनों एंड्स पर फिक्स किया तो एक चीज तय हो गई, एक चीज तय हो गई कि आपके जो दोनों एंड्स हैं, क्योंकि वो बंधे हुए हैं, वो भाई साहब मूव नहीं करेंगे, मतलब वो पक्का क्या बनेंगे, आपके नोड्स बनेंगे। तो आपकी जो बाउंड्री कंडीशन होगी, आपकी जो बाउंड्री कंडीशन होगी वो क्या होगी, ध्यान से रखना बच्चों, ध्यान से देखना। बाउंड्री कंडीशन क्या होगी कि दोनों एंड्स जो होंगे वो पक्का क्या होंगे, नोड्स होंगे। वो मूव कर ही नहीं सकते क्योंकि वहां पर आपने स्ट्रिंग को बांध रखा है, एक रिजिड सरफेस से आपने बांध रखा है। तो दोनों एंड्स जो होंगे वो पक्का क्या बनने वाले हैं, नोड्स बनने वाले हैं। तो ये वाला एंड भी नोड बनेगा और ये वाला एंड भी नोड बनेगा। अब अगर आप बिल्कुल फंडामेंटल कॉन्फ़िगरेशन की बात करो तो मैंने बताया था कभी भी दो नोड्स आपको साथ नहीं दिखाई देते, हमेशा आपको ऑल्टरनेट नोड के बाद में एंटी नोड के बाद में नोड के बाद में एंटी नोड, इस तरीके से आपको दिखाई देता है। तो अगर अपन बिल्कुल फंडामेंटल कॉन्फ़िगरेशन की बात करें तो हमें बीच में, बिल्कुल दोनों के बीचों बीच हमें क्या मिलना चाहिए, एक एंटी नोड मिलना चाहिए। यानी कि अगर अपन वाइब्रेशन को शो करने की कोशिश करें तो हमें कैसा वाइब्रेशन होता हुआ नजर आएगा, हमारी स्ट्रिंग का वाइब्रेशन कुछ इस तरीके का होता हुआ नजर आएगा।
ठीक है, और यहीं से हमें पता पड़ गया कि ये बिल्कुल फंडामेंटल कॉन्फ़िगरेशन जो है इसके अंदर जो स्ट्रिंग की लेंथ होगी, ये जो स्ट्रिंग की लेंथ है वो बेसिकली किसके बराबर हो जाएगी, दो नोड्स के बीच की डिस्टेंस के बराबर हो जाएगी। और दो नोड्स के बीच की डिस्टेंस कितनी होती है, मैंने बताया था आपको लैम्डा डिवाइडेड बाय टू, या कह लो speed divided by twice of frequency, दोनों तरीके से लिख सकते हैं अपन। तो ये हमारी कंडीशन हो गई, ये हमारी कंडीशन हो गई। तो यहां से हमें फ्रीक्वेंसी मिली, यहां से हमें फ्रीक्वेंसी मिली जिसको अपन कहते हैं फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी, जिसको अपन क्या कहते हैं, फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी कहते हैं। और वो कितनी मिली हमें, वो मिली, वो मिली हमें speed divided by twice of L. इसको सांकेतिक भाषा में लिखेंगे तो v divided by two L, ये हमें फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी मिली। ठीक है भाई साहब, ये फ्रीक्वेंसी हमें मिल गई। और आगे बढ़े, आप बोलो सर जरूरी थोड़ी ना है दो नोड्स के बीच में एक ही एंटी नोड हो, ऐसा भी तो हो सकता है कि नोड्स के बीच में एक एंटी नोड, एक नोड, एक एंटी नोड और फिर वापस से आपका नोड हो। तो जो अगला कॉन्फ़िगरेशन पॉसिबल है उसमें क्या होगा, जो अगला कॉन्फ़िगरेशन पॉसिबल है उसमें क्या होगा बच्चों, ध्यान से देखना। अगले कॉन्फ़िगरेशन के अंदर क्या होगा, फटाफट से अपन डायग्राम बना लेते हैं ताकि आप लोगों को जल्दी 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 समझ में आ जाए चीजें। तो अगले कॉन्फ़िगरेशन के अंदर आपको ऐसा कुछ नजर आएगा। आप बोलोगे सर जरूरी थोड़ी ना है दोनों एंड्स पर नोड होने चाहिए, ये हमें पता है। तो हो सकता है यहां पर हमें एक एंटी नोड मिल जाए, हो सकता है यहां पर हमें एक एंटी नोड मिल जाए। ठीक है बच्चों, हो सकता है यहां पर हमें एक एंटी नोड मिल जाए, हो सकता है यहां पर हमें एक नोड मिल जाए, फिर वापस से एक एंटी नोड मिल जाए, एंड वापस से नोड मिल जाए। ये हमारा अगला कॉन्फ़िगरेशन है जो कि पॉसिबल है। तो यहां पर आप देखोगे तो आपको जो वाइब्रेशन है वो कैसा नजर आएगा, ठीक है, एंटी नोड पे मैक्सिमम, नोड पे वापस से मिनिमम, एंटी नोड पे मैक्सिमम, नोड पे वापस से मिनिमम, फिर इस तरीके से एंड फिर इस तरीके से। बहुत सारे लोगों का ना डायग्राम समझ में ही नहीं आते, ये दो मछलियां क्यों बना रखी है, ये डोरेमोन का डोरा केक क्यों बना रखा है, है ना, ये सारी चीजें समझ में नहीं आती बच्चों को। मैं कोशिश कर रहा हूं आप लोगों को एक एक चीज डिटेल में समझाई। मुझे बता दो बच्चों समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा। मतलब मैं ऐसा तो नहीं है कि मैं अपने अंदर ही कॉन्फिडेंट हूं कि और बच्चों को बहुत अच्छे से समझ में आ रहा होगा, मैं यहाँ पे <laughs> मस्त अपने कॉन्फिडेंस के अंदर आपको पढ़ाने में लगा हुआ हूं और आपको कुछ समझ में ही ना आ रहा हो, ऐसा थोड़ी ना है। ये मुझे बता दो बस केवल।
ठीक है। Hello sir, hello, uh, Shirodra, how are you बेटा, how are you, कैसे हो? तो यहाँ पर हम देखेंगे कि यार अगर ऐसा होगा, अगर ऐसा होगा तो अब की बार जो हमारी लेंथ होगी, अब की बार जो हमारी लेंथ होगी वो किसके बराबर हो जाएगी, lambda by two plus lambda by two, यानी कि किसके बराबर हो जाएगी, सीधे सीधे twice of lambda divided by two के इक्वल हो जाएगी, या यूँ कह लो सीधे सीधे twice of speed divided by twice of frequency के बराबर हो जाएगी, या यूँ कह लो simply velocity divided by frequency के बराबर हो जाएगी। ये हमारी सेकंड कॉन्फ़िगरेशन की नेसेसरी कंडीशन होगी। तो यहाँ पर हमें जो फ्रीक्वेंसी मिलेगी, यहाँ पर हमें जो फ्रीक्वेंसी मिलेगी उसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, फ्रीक्वेंसी को एक तरफ ले जाओ, लेंथ को दूसरी तरफ ले आओ, तो वो हो जाएगी आपकी v अपॉन एल, या यूँ कह लो twice of v upon two L, या यूँ कह लो ट्वाइस ऑफ फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी। इसको अपनों ने लिखा है एफ नॉट, तो ये हो जाएगी ट्वाइस ऑफ फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी। तो अब आप देख रहे हो कि मान लो आपको फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी मिली 100, तो 100 के बाद में सेम स्ट्रिंग से जो फ्रीक्वेंसी तुम निकाल सकते हो वो 110 नहीं होगी, वो 120 नहीं होगी, वो 150 भी नहीं होगी, वो 180 भी नहीं होगी। डायरेक्ट तुम्हें कौन सी फ्रीक्वेंसी मिलेगी, 200 मिलेगी। फिर 200 के बाद में 300 मिलेगी, 300 के बाद में 400 मिलेगी, 400 के बाद में 500 मिलेगी। हर फ्रीक्वेंसी आप इस स्ट्रिंग से नहीं निकाल सकते। और जो फ्रीक्वेंसी आप निकाल रहे हो वो किसके ऊपर डिपेंड कर रही है, वो दो फैक्टर्स के ऊपर डिपेंड कर रही है। एक तो वेलोसिटी के ऊपर डिपेंड कर रही है और एक स्ट्रिंग की लेंथ के ऊपर डिपेंड कर रही है। आप स्ट्रिंग की लेंथ चेंज कर दोगे तो जो फ्रीक्वेंसी निकाली जा रही है वो फ्रीक्वेंसी भी क्या हो जाएगी, चेंज हो जाएगी। तो कभी आपने अगर गौर से गिटार को देखा हो, अगर आपने गौर से गिटार को देखा हो तो गिटार में क्या होता है, सेक्शंस बने हुए होते हैं, है ना, और उन सेक्शंस के बीच में क्या होता है, या तो गैप जो होता है वो थोड़ा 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 कम होता चला जाता है, यानी कि आपकी जो स्ट्रिंग है उसकी लेंथ आपकी कम होती चली जाती है। तो हर सेक्शन से आपको अलग-अलग फ्रीक्वेंसी निकलते हुए दिखाई देती है। या फिर मल्टीपल वायर्स होते हैं और हर वायर की जो मोटाई है वो डिफरेंट होती है और वायर की मोटाई से उसकी चेंज हो जाती है स्पीड, ठीक है। तो दोनों ही प्रकार के वेरिएशन पाए जाते हैं गिटार के अंदर, इसलिए थोड़ा सा गिटार जो है वो कॉम्प्लिकेटेड इंस्ट्रूमेंट है, उसको बजाना फिर और भी ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड है। मैं ट्राई कर रहा हूँ पिछले 2-4 साल से, आज तक उसके ऊपर कुछ नहीं बजा पाया हूँ, ठीक है। Hi sir, I will watch recording, thank you for your lecture sir. No problem बेटा, देख लेना रिकॉर्डिंग भी, कोई दिक्कत नहीं है। लाइव देखो तो थोड़ा मेरा कॉन्फिडेंस बढ़ जाएगा कि हाँ मुझे 3-4 बच्चे लाइव देख रहे हैं, इतनी औकात तो है मेरी कम से कम, ठीक है।
चलो, तो ये हमारी फ्रीक्वेंसी हो गई जो कि फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी की जस्ट डबल है, फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी की जस्ट डबल है। अगर आप इसका अगला केस देखोगे, अगर आप इसका अगला केस देखोगे तो आपको जो फ्रीक्वेंसी मिलेगी वो जस्ट क्या हो जाएगी, ट्रिपल हो जाएगी। तो मैं फटाफट से बना देता हूं बच्चों, फटाफट से अपन बना देते हैं, ठीक है। चलो तो अपन अगला केस भी बना देते हैं ताकि आप लोगों को चीजें बहुत अच्छे से समझ में आ जाए। समझाना इंपॉर्टेंट है यार, है ना, समझाना बेहद इंपॉर्टेंट है। तो अब की बार क्या होगा, अब की बार हो सकता है कि आपको नोड के बाद में यहां पर मिल जाएगा एंटी नोड, फिर यहां पर मिल जाएगा नोड, फिर यहां पर मिल जाएगा एंटी नोड, फिर यहां पर मिल जाएगा नोड, ठीक है, इस तरीके से। एक सेकेंड, नोड हो गया, थोड़ी सी दूरी पर आपको मिला एंटी नोड, थोड़ी सी दूरी पर आपको मिला नोड, फिर थोड़ी सी दूरी पर आपको मिला एंटी नोड, फिर थोड़ी सी दूरी पर मिला नोड, फिर मिला एंटी नोड एंड फिर मिला नोड। ये अपना नेक्स्ट कॉन्फ़िगरेशन पॉसिबल। तो जब आप इसको देखोगे तो आपको कुछ इस प्रकार की वेव बनती हुई नजर आएगी, ठीक है। मैं प्रॉपर स्केल्स यूज नहीं कर पा रहा बच्चों, बट आप मेरा मतलब समझ गए होंगे। तो इसके अंदर जो लेंथ हमें नजर आएगी, इसके अंदर जो लेंथ हमें नजर आएगी वो कितनी होगी, इसको अपन मिटा देते हैं, ये डी फोकट में आ गया हमारे साथ में। तो यहां पर जो हमारी लेंथ होगी वो हमें नजर आएगी, यहां से देखोगे तो लेंथ हमें नजर आएगी किसके बराबर, thrice of lambda by two, thrice of lambda by two, या यूं कह लो thrice of v divided by two L, thrice of v divided by two F, ठीक है। ये हमें लेंथ नजर आएगी, ये हमें लेंथ नजर आएगी। तो इस केस में जो हमें फ्रीक्वेंसी मिलेगी वो कितनी मिलेगी, thrice of v divided by two L, मतलब थ्री टाइम्स फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी। कितनी मिल रही है, थ्री टाइम्स फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी। तो इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि हमारी जो स्ट्रिंग है उससे हम हर फ्रीक्वेंसी नहीं निकाल सकते। एक फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी होगी, फिर उसकी डबल, फिर उसकी ट्रिपल, फिर उसकी चार गुनी, फिर उसकी पांच गुनी, यही फ्रीक्वेंसीज हम लोग निकाल सकते हैं। कितनी फ्रीक्वेंसी हम लोग निकाल पा रहे हैं वो डायरेक्टली डिपेंड करता है आपके स्पीड के ऊपर एज वेल एज लेंथ के ऊपर। यहां तक आ रहा है सभी बच्चों को समझ में। अब थोड़ा सा नाम पर ध्यान देना, नाम पर ध्यान देना, ठीक है। तो अगर अपन एंथ फ्रीक्वेंसी के बारे में बात करें बच्चों, अगर अपन एंथ फ्रीक्वेंसी के बारे में बात करें, ठीक है। तो अगर अपन nth फ्रीक्वेंसी के बारे में बात करें, अब इसको क्या बोला जाता है, आपकी फ्रीक्वेंसी फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी की कितनी मल्टीपल है, ठीक है, उसको अपन बोलते हैं हार्मोनिक, ठीक है। तो जैसे ये वाली फ्रीक्वेंसी बोली जाती है आपकी सेकंड हार्मोनिक, क्या बोला जाता है इसको, सेकंड हार्मोनिक। और फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी के अलावा तुम इस फ्रीक्वेंसी को निकाल पा रहे हो नेक्स्ट, तो इसको बोला जाता है फर्स्ट ओवरटोन, फर्स्ट ओवरटोन ऐसा इसका नाम रखा जाता है। दोनों में से कुछ भी बोला जा सकता है। कितना हार्मोनिक है ये तो आप तुरंत पता लगा लोगे, देख लेना कितना मल्टीपल है फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी का, और कितना ओवरटोन होगा उसमें आपको ऑर्डर काउंट करना होगा कि सबसे पहले फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी, फिर फर्स्ट ओवरटोन, फिर सेकंड ओवरटोन, फिर थर्ड ओवरटोन, और इस तरीके से, राइट। इसी तरीके से ये वाली फ्रीक्वेंसी है, इसको बोला जाता है थर्ड हार्मोनिक। क्या बोलते हैं अपन इसको, थर्ड हार्मोनिक, या फिर इसको अपन बोलते हैं सेकंड ओवरटोन। क्या बोलते हैं अपन इसको, सेकंड ओवरटोन बोलते हैं। तो जो nth ऑर्डर मिलेगा हमें उसको अपन क्या बोलेंगे, आइदर nth हार्मोनिक बोलेंगे, आइदर क्या बोलेंगे हम उसको, nth हार्मोनिक बोलेंगे। और आप नोटिस देख रहे हो आपका ओवरटोन जो है वो एक पीछे चल रहा है, या फिर अपन इसको बोलेंगे n माइनस फर्स्ट ओवरटोन, दोनों में से कुछ भी बोल सकते हो। और इसकी वैल्यू हो जाएगी आपकी n times v divided by two L. इसको आप चाहो तो ऐसे भी लिख सकते हो n divided by two L. Frequency की जो, सॉरी स्पीड की जो वैल्यू होती है वो किसके बराबर होती है, root tension in string divided by mu, जो स्ट्रिंग की लीनियर मास डेंसिटी है उसके बराबर होती है। तो आपकी जो फ्रीक्वेंसी निकाल पा रहे हो आप वो किसके ऊपर डिपेंड कर रही है, पहली तो आप किस हार्मोनिक के बारे में बात कर रहे हो, दूसरी आपकी स्ट्रिंग की लेंथ कितनी है दोनों एंड्स के बीच में, तीसरी स्ट्रिंग के अंदर कितना टेंशन आप लोगों ने डेवलप किया है, और चौथी स्ट्रिंग के अंदर जो मतलब स्ट्रिंग किस मटेरियल की आपने ली है बेसिकली उसकी लीनियर मास डेंसिटी कितनी है, मास पर यूनिट लेंथ कितना है। इन सारे के सारे फैक्टर्स के ऊपर डिपेंड करेगी। बच्चों समझ में आ रहा है? समझ में आ रहा है? मैं बहुत ज्यादा गैप तो नहीं क्रिएट कर रहा, पता चले मैं आपको कुछ सिखाने की कोशिश कर रहा हूं और आपको बिल्कुल ही ना समझ में आ रहा हूं, ऐसा तो नहीं है? मुझे एक बार कमेंट्स के अंदर बता दो यार, कमेंट्स के अंदर बता दो। मैं एक बार दिल अपना तोड़वा लेता हूँ वापस से ये देख के कि कितने बच्चे लाइव देख रहे हैं। पांच बच्चे लाइव देख रहे हैं, शाबाश। पांच तो बहुत है मेरे लिए यार। <laughs> पांच बच्चे लाइव देख रहे हैं, इसका मतलब ठीक है, ठीक है यार, <laughs> चलेगा।
कितने बच्चे दिल से देख रहे हैं ये पता चलेगा जब बच्चे रिप्लाई करेंगे कमेंट्स के। अरे तुम कमेंट्स करते हो ना समय समय पर, तो उससे भी थोड़ा यूट्यूब का एल्गोरिदम प्रमोट करता है वीडियो को। कर दिया करो, लिख दिया करो बीच बीच में, है ना। चलो बहुत अच्छी बात है, समझ में आ रहा है बच्चों को। तो ये हमारी स्ट्रिंग के अंदर प्रोड्यूस होने वाली फ्रीक्वेंसीज हो गई। यहां तक की बात समझ में आ गई सभी बच्चों को, किसी को कोई दिक्कत तो नहीं है? ओवरटोन किसे कहा जाता है, हार्मोनिक किसे कहा जाता है, सारी की सारी चीजें समझ में आ रही है, सारी की सारी चीजें समझ में आ रही है, ठीक है। तो एक इंपॉर्टेंट फैक्ट हमें ये समझ में आ गया, पहला कि जो फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी है, जो फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी है डिपेंड्स ऑन तीन फैक्टर्स के ऊपर डिपेंड करती हुई नजर आएगी। डिपेंड्स ऑन पहला लेंथ, दूसरा टेंशन एंड तीसरा लीनियर मास डेंसिटी, या ओवरऑल कह लो स्पीड। इन तीनों फैक्टर्स के ऊपर आपकी फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी डिपेंड करते हुए नजर आएगी। दूसरा फैक्ट ये हमें नजर आ गया कि we can produce all harmonics, all harmonics as overtones, as overtones in a string based, in a string based musical instrument. यहां तक की बातें समझ में आ गई कि हम चाहें तो कोई सा भी हार्मोनिक प्रोड्यूस कर सकते हैं, फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी प्रोड्यूस कर सकते हैं, उसकी डबल फ्रीक्वेंसी प्रोड्यूस कर सकते हैं, उसकी ट्रिपल फ्रीक्वेंसी प्रोड्यूस कर सकते हैं, उसकी चार गुना फ्रीक्वेंसी प्रोड्यूस कर सकते हैं, उसकी पांच गुना फ्रीक्वेंसी प्रोड्यूस कर सकते हैं। अब आप बोलोगे कि सर क्या कोई ऐसा केस भी है, क्या कोई ऐसा केस भी है जहां पर ऐसा ना कर सकते हो? तो मैं उस केस के बारे में बताता हूं, थोड़ा सा इंटरेस्टिंग केस है वो। एक ऐसा केस लेते हैं जहां पर हम लोग ऐसा कर नहीं सकते। तो अब अपन बात करेंगे बच्चों Standing Waves, अब अपन बात करेंगे standing waves in a closed organ pipe, closed organ pipe. Closed का मतलब क्या होता है, जो एक एंड पर, भाई एक जगह से तो खुला होना चाहिए ना, साउंड घुसे तो सही उसमें, लेकिन दूसरा एंड जो होगा वो उसका क्लोज्ड होगा। ऐसी कुछ स्ट्रक्चर होगी आपकी, यहां पर देखो ऐसी कुछ स्ट्रक्चर होगी आपकी, ठीक है। यहां पर आपने इसको कर दिया क्लोज, इसकी लेंथ जो ले ली वो आपने ले ली एल, ठीक है। अब यहां पर जो बाउंड्री कंडीशन होगी वो क्या होगी, यहां पर जो बाउंड्री कंडीशन होगी वो क्या हो जाएगी, तो यहां पर आपकी जो बाउंड्री कंडीशन होगी वो क्या हो जाएगी, बाउंड्री कंडीशन, ठीक है, क्या हो जाएगी कि आपका जो ओपन एंड है, आपका जो ओपन एंड है, ठीक है, वहाँ पर आपको क्या मिलेगा, एंटी नोड मिलेगा। वहाँ पर क्या मिलेगा आपको, एंटी नोड मिलेगा। अब यहाँ पे ध्यान रखना, हम साउंड वेव्स की बात कर रहे हैं, तो साउंड वेव को दो अलग-अलग प्रकार से लिखा जा सकता है। तो अगर अपन एंटी नोड लिख रहे हैं तो हम डिस्प्लेसमेंट फॉर्म की बात कर रहे हैं। किसकी बात कर रहे हैं अपन, डिस्प्लेसमेंट फॉर्म की बात कर रहे हैं। अगर प्रेशर की फॉर्म में लिखेंगे साउंड वेव को तो हमें क्या मिलेगा, नोड मिलेगा। इसी जगह हमें क्या मिलेगा, नोड मिलेगा, अगर हम प्रेशर वेव की फॉर्म में लिख रहे हैं तो। ये सारी की सारी टेक्निकल चीजें बच्चों ध्यान रखना यार, प्रेशर की फॉर्म में लिख रहे हैं तो ये पता है ना, मैंने आपको पिछली क्लास के अंदर बताया था कि साउंड वेव को दो अलग-अलग तरीके से लिखा जा सकता है, डिस्प्लेसमेंट फॉर्म में भी लिखा जा सकता है और प्रेशर फॉर्म में भी लिखा जा सकता है, और दोनों के बीच में पाई बाई टू का फेज डिफरेंस होता है। मतलब जहाँ पर डिस्प्लेसमेंट मैक्सिमम होता है वहाँ पर प्रेशर डिफरेंस जीरो हो जाता है, और जहाँ पर प्रेशर डिफरेंस जीरो होता है वहाँ पर डिस्प्लेसमेंट मैक्सिमम हो जाता है। इस तरीके का काम हम लोगों ने देखा था, तो ध्यान रखना। मतलब मान लो क्वेश्चन सिंपल सा यही पूछ लिया जाए कि Organ Pipe के जो ओपन एंड्स हैं वहाँ पर क्या बनता है, अब लिखा हुआ हो node in displacement form, node in pressure form, फलाना डिमका, तो केयरफुली लगाना आप ऑप्शन को, ठीक है ना। वहीं पर हमारा जो क्लोज्ड एंड है, जो हमारा क्लोज्ड एंड है, यहाँ पर हमें क्या बनते हुए नजर आएगा बच्चों, नोड बनते हुए नजर आएगा, अगर हम डिस्प्लेसमेंट फॉर्म की बात करें, क्योंकि फिक्स्ड है ना, तो यहाँ के पार्टिकल डिस्प्लेस ही नहीं करेंगे। और अगर अपन प्रेशर की बात कर रहे हैं तो हमें क्या बनते हुए नजर आएगा, एंटी नोड बनते हुए नजर आएगा, एंटी नोड बनते हुए नजर आएगा अगर हम लोग प्रेशर फॉर्म की बात कर रहे हैं। कृतिका, ये बात समझ में आई आपको? अब मैं डायरेक्ट कृतिका से ही बात कर रहा हूं क्योंकि वही रिप्लाई कर रही है, ठीक है, वही एक बच्ची है जो पढ़ रही है तो मैं उसी से पूछ लेता हूँ। कृतिका, ये चीज समझ में आ गई तुम्हें? मैं तुम्हें ही पढ़ा रहा हूं बस केवल अब, है ना, और कोई बच्चा यहाँ पे रिप्लाई नहीं कर रहा तो फिर कोई मतलब भी नहीं है। थोड़ा लैग है, मैं पूछूँगा, थोड़ा आप तक पहुंचेगा, वापस से आपका रिप्लाई आएगा, तो उसकी वजह से परेशान मत होना। पता चले आपको लगे कि सर चुप क्यों हो गए बोलते बोलते। कृतिका, आ रहा है समझ में? ये सारी चीजें बता रखी है ना मैंने आपको। मैंने बताया था साउंड वेव को दो अलग-अलग तरीके से लिखा जा सकता है। वेरी गुड बच्चा, वेरी गुड। चलो अब देखो, अब देखो बाउंड्री कंडीशन, तो अपन डिस्प्लेसमेंट वाला ले लेते हैं ना, डिस्प्लेसमेंट वाली फॉर्म हम लोग बनाते हैं। तो हमें यहाँ पर तो बनाना है क्या, एंटी नोड, और यहाँ पर बनाना है नोड। परफेक्टली फिट है, एक एंटी नोड और उसके बाद में नोड आ सकते हैं। यानी कि हमारी जो वेव फॉर्म है वो कैसी बनते हुए नजर आएगी, तो ये हमारा सेंट्रल एक्सिस हो गया, है ना। यहां पर हमारा डिस्प्लेसमेंट मैक्सिमम होगा और यहां पर डिस्प्लेसमेंट मिनिमम हो जाएगा, तो कुछ इस प्रकार की वेव फॉर्म हमें बनती हुई नजर आएगी, कुछ इस प्रकार की वेव फॉर्म हमें बनती हुई नजर आएगी। ठीक है बच्चों, ठीक है बच्चों, वेरी गुड साइलेंट वर्ड, आपका भी नाम ले दूंगा अगर आप अपना असली नाम बता दोगे तो। तो इस तरीके का वेव फॉर्म हमें बनते हुए नजर आएगा, है ना। ये बेसिकली हमने जो सेंट्रल एक्सिस ड्रॉ किया है ना, वहां पर हम लोग डिस्प्लेसमेंट को ड्रॉ कर रहे हैं कि कहां डिस्प्लेसमेंट मैक्सिमम होगा पार्टिकल्स का और कहां डिस्प्लेसमेंट। अच्छा, डिस्प्लेसमेंट मैंने हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में ड्रॉ किया, इसका मतलब ये मत समझ लेना कि पार्टिकल हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में डिस्प्लेस करेंगे। जो वेव है वो लॉन्गिट्यूडनली है, बस मैं ग्राफ जो है एक तरीके से ग्राफ मैंने ड्रॉ किया है, ठीक है। एक एक्सिस लिया, मैं बता रहा हूँ कि यहाँ का पार्टिकल का डिस्प्लेसमेंट मैक्सिमम, फिर कम, फिर कम, फिर कम, फिर कम, फिर कम होते होते जीरो। ठीक है बच्चों, यहाँ तक की बात समझ में आई। अच्छा, इसको देखते ही हमें नजर आ गया यार, इसमें तो हमें जो लेंथ नजर आ रही है वो कितनी नजर आ रही है, लेमडा डिवाइडेड बाय फोर। और आप चाहो तो लेमडा को लिख सकते हो स्पीड डिवाइडेड बाय फ्रीक्वेंसी, तो v divided by four times frequency, ये हमें लेंथ नजर आ रही है। दोनों को अगर आप मिक्स करोगे, दोनों को अगर आप मिक्स करोगे तो आपको जो फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी नजर आएगी, आपको जो फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी नजर आएगी वो कितनी नजर आएगी, F naught is equal to V divided by four times L, ये आपको फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी नजर आएगी। आप चाहो तो स्पीड को ये भी लिख सकते हो one divided by four L root of gamma times P divided by rho. चाहो तो लिख सकते हो, वैसे लिखने की जरूरत पड़ेगी नहीं, ठीक है ना। V divided by four L तक ध्यान रखना। अगला केस लेते हैं अपन, अगला केस लेते हैं। देखो बहुत इंटरेस्टिंग चीज तुम्हें नजर आएगी। सेम पाइप लेते हैं अपन, तो सेम पाइप लिया अपनों ने, मतलब सेम लेंथ है पाइप की, ठीक है, सारी चीजें सेम है, हमने पाइप के बारे में कुछ भी चेंज नहीं किया है, ठीक है। चलो अब उसके बाद में क्या हुआ, एक कंडीशन ये भी तो पॉसिबल है कि यहां पर एंटीनोड हो, यहां पर नोड, ये दोनों चीजें फिक्स है। ऐसा भी तो हो सकता है कि यहां पर हमें नोड मिल जाए, यहां पर हमें, यहां पर हमें नोड मिल जाए, यहां पर हमें एंटीनोड मिल जाए। ऐसा भी तो हो सकता है, ऐसा भी तो हो सकता है। और इस कंडीशन में जो हमारा वेव फॉर्म बनेगा वो कैसा बनेगा, कुछ इस प्रकार का बनेगा।
तो इस वेव फॉर्म को बनाने का पर्पस केवल और केवल इतना ही है कि आपको ये समझ में आ जाए कि जो हमारे पाइप की लेंथ है, जो हमारे पाइप की लेंथ है वो अब हमें किसके बराबर दिखाई दे रही है। तो एंटी नोड और नोड के बीच की डिस्टेंस होती है लेमडा बाय फोर और नोड और नोड के बीच की होती है लेमडा बाय, तो ये दिखाई देगी आपको three lambda divided by four के equal, three lambda divided by four के इक्वल। इसको आप चाहो तो ऐसे भी लिख सकते हो three times V upon four times F. तो यहां पर जो आपको फ्रीक्वेंसी मिलेगी, यहां पर जो आपको फ्रीक्वेंसी मिलेगी जिसको अपन कहेंगे फर्स्ट ओवरटोन, जिसको अपन कहेंगे फर्स्ट ओवरटोन, ठीक है, वो हमें कितनी मिलेगी? तो आप देख रहे हो वो हमें मिलेगी three times V upon four L, मतलब थ्री टाइम्स फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी। मतलब हमारा जो फर्स्ट ओवरटोन होगा वो बेसिकली थर्ड हार्मोनिक होगा। आप नोटिस कर रहे हो यहां पे सेकंड हार्मोनिक हमें मिला ही नहीं, गायब हो गया, अलाउड ही नहीं है। तो ये एक बहुत इंटरेस्टिंग केस हो गया हमारे लिए कि जो क्लोज्ड Organ Pipe होता है उसके अंदर आप हर हार्मोनिक प्रोड्यूस नहीं कर सकते, उसके अंदर सिर्फ और सिर्फ आप ऑड हार्मोनिक्स ही प्रोड्यूस कर सकते हो। आपने खुद ने देख लिया कि आपको फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी मिली और उसके बाद में तुरंत अगला जो फ्रीक्वेंसी आपको मिल रहा है वो थर्ड हार्मोनिक है, थ्री टाइम्स फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी है। तो इसके लिए अगर आप जनरल फॉर्मूला लिखोगे तो आप कहोगे कि एंथ ओवरटोन जो होगा, एंथ ओवरटोन जो होगा, या यूं कह लो two N plus one harmonic जो होगा वो कितना होगा, वो हो जाएगा आपका F is equal to two N plus one times V divided by four L, times V divided by four L. Hello Anshika, how are you बेटा, कैसे हो आप? यहां पर भी कुछ सजेशन देना चाहोगे हमें? <laughs> अंशिका एक ऐसी बच्ची है जो हमेशा मुझे हर सेशन के अंदर कुछ ना कुछ सजेशन देती है। <laughs> अब देखते हैं अंशिका का यहाँ पर क्या सजेशन आता है। और सारे के सारे सजेशन इंटरेस्टिंग होते हैं, ये बात अलग है मैं सारे के सारे सजेशन मानता नहीं हूँ, बट इंटरेस्टिंग होते हैं सारे के सारे। अंशिका कुछ कहना चाहेंगी आप? तो ये हमारी फ्रिक्वेंसी है जो कि हम यहाँ पर प्रोड्यूस कर सकते हैं। बच्चों समझ में आ रहा है? सभी बच्चों को समझ में आ रहा है? आ रहा है बच्चों समझ में? किसी को कोई दिक्कत, किसी को कोई परेशानी हो तो बता सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, दोबारा से एक्सप्लेन कर देंगे। तो ये एक इंटरेस्टिंग केस हो गया, यहाँ पर हम लोग हर हार्मोनिक प्रोड्यूस नहीं कर सकते, यहाँ पर हम लोग हर हार्मोनिक प्रोड्यूस नहीं कर सकते। वहीं पर अगर आप ओपन ऑर्गेनिक Organ Pipe के बारे में बात करोगे, नॉट ऑर्गेनिक, <laughs> ठीक है, वहीं पर आप किसके बारे में बात करोगे? ओपन Organ Pipe के बारे में। किसके बारे में बात करोगे? ओपन Organ pipe के बारे में, ठीक है। तो इसका जो केस होगा एग्जैक्टली सिमिलर होगा, एग्जैक्टली सिमिलर होगा, सिमिलर टू स्ट्रिंग, ठीक है। यानी कि इसमें तुम हर हार्मोनिक प्रोड्यूस कर सकते हो। इसके अंदर जो फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी हो जाएगी एफ नोट, उसकी वैल्यू हो जाएगी v divided by two L, जैसे हमें स्ट्रिंग के अंदर मिली थी, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। कितनी हो जाएगी v divided by, uh, not, ठीक है। इसमें देखो एक डायग्राम बना लेते हैं अपन ताकि आपको समझ में आ जाए। अगर दोनों एंड्स पर अपन रख देंगे, ब-, बनाने की जरूरत है, मतलब काफी है ना यार इतना, मतलब मैं आपको बता रहा हूँ कि स्ट्रिंग जैसा होगा, आप खुद बना के देख लेना। तो आपको जो फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी मिलेगी वो कितनी मिलेगी, v divided by two L, ठीक है, v divided by two L। मैं बना देता हूँ यार, आप लोग कंफ्यूज ना हो जाओ, मुझे रहता है डर रहता है कि बच्चे किसी बात को कुछ और ना समझ लें। तो इसमें क्योंकि दोनों एंड्स ओपन है तो दोनों ही एंड्स पर हमें क्या मिलेगा, एंटीनोड मिलेगा अगर डिस्प्लेसमेंट फॉर्म में लिखेंगे तो। और अगर आप जब वेव फॉर्म ड्रॉ करोगे तो बीच में हमें मिलेगा एक नोड, पक्का दो एंटीनोड तो बराबर हो नहीं सकते, तो हमें कुछ ऐसा वेव फॉर्म मिलेगा, हमें कुछ ऐसा वेव फॉर्म मिलेगा, यहाँ पर नोड हो गया, ठीक है, इस तरीके से, इस तरीके से। तो आप देख रहे हो कि आपकी जो लेंथ है वो लैम्डा बाय टू के बराबर हो जाएगी जैसे स्ट्रिंग के अंदर थी। तो यहाँ पे आपको जो फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी मिलेगी वो v divided by two L मिलेगी। यहाँ तक की बात समझ में आ गई। फिर आगे चलो, हम अगर इसके अंदर बात करें किसकी, अगर हम बात करें इसके अंदर nth हार्मोनिक की, nth हार्मोनिक की, या यूँ कह लो, या यूँ कह लो और n माइनस फर्स्ट ओवरटोन की अगर अपन बात करें तो वो हो जाएगा आपका n टाइम्स फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी, मतलब n times v upon two L. ये ओपन Organ Pipe की बात हो गई। इसके दोनों ही एंड्स पर आपको क्या मिलेगा, एंटीनोड, और रेस्ट ऑफ द काम जो है वो आप खुद अपने हिसाब से कर सकते हो। अब मुझे बता दो बच्चों, क्या आपको समझ में आ गया यहां तक का सब कुछ? क्या यहां तक का सब कुछ समझ में आ गया आपको? यहां तक का सब कुछ समझ में आ गया? तो ये पूरी की पूरी कहानी है बच्चों स्टैंडिंग वेव की। अब मेरी रिक्वेस्ट है कि आप लोग एक बार Standing Waves के ऊपर जितने भी क्वेश्चंस कर सकते हो अपने रिस्पेक्टिव मॉड्यूल्स वगैरह के अंदर, क्वेश्चंस जरूर सॉल्व करना। छोटी छोटी बातें मैंने जो बताई है ना, उन्हीं के ऊपर आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा, बिल्कुल छोटी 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 बातें। दो चीजें और हैं यहाँ पर, जो Sonometer होता है ना, वो बेसिकली स्ट्रिंग वाला केस ही है। Sonometer में क्या होता है, हम लोग एक वायर लेते हैं और उसके ऊपर हम डिफरेंट डिफरेंट लोड अटैच कर सकते हैं। मतलब हम वायर के अंदर कितनी टेंशन प्रोड्यूस कर रहे हैं ये हम चेंज कर सकते हैं, ठीक है। और वायर भी अगर अपन डिफरेंट डिफरेंट मटेरियल के लेंगे तो हम लोग म्यू को भी चेंज कर सकते हैं। तो फॉर्मूला सेम है तुम्हारे, ठीक है, बस वो Sonometer का नाम दे दिया जाएगा तो आप घबरा मत जाना। Sonometer का मतलब है standing waves in string, same formulas आपको यूज करने हैं। ऐसे ही आपको अगर Resonance Tube के बारे में बात करा जाता है तो resonance tube is nothing but closed organ pipe. आप बोलोगे सर हमें तो लगा था आप डिटेल में पढ़ाओगे ये वो सब, जरूरत ही नहीं है ना यार। आप अगर डिटेल में पढ़ते हो, एक ही चीज को बार बार पढ़ते हो, इसका मतलब आप बेवकूफ़ी कर रहे हो। बस इतना ध्यान रख लो कि जो Resonance Tube होती है उसमें बेसिकली क्या होता है, एक ट्यूब होती है वन मीटर लंबी, उसके अंदर आप पानी भर देते हो और जो पानी का लेवल है वो आप चेंज कर सकते हो। यानी कि आपकी जो ट्यूब होगी वो इफेक्टिवली एक एंड पर क्लोज्ड ट्यूब की तरह बिहेव करेगी, मतलब क्लोज्ड Organ Pipe की तरह बिहेव करेगी। जो Resonance Tube है इसका पर्पस क्या होता है, आप speed of sound find out कर सकते हो। आप क्या करते हो, सबसे पहले फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी फाइंड आउट करते हो, फिर पानी का लेवल चेंज करके, जैसे पानी का लेवल चेंज करोगे तो आप एक और फ्रीक्वेंसी निकालते हो, ठीक है। और जो दोनों लेंस आपको मिली है एक्सपेरिमेंट के अंदर उसको यूज करके आप आसानी से speed of sound find out कर सकते हो, ठीक है बच्चों। लेकिन, लेकिन आप लोगों को मुझे कमेंट्स के अंदर बताना है, जो बच्चे शुरुआत से लेकर आखिरी तक इस क्लास को देख रहे हैं, रिकॉर्डेड फॉर्म में देखेंगे, अगर आपको अलग से क्लास चाहिए Resonance Tube के ऊपर एंड Sonometer के ऊपर एंड Standing Waves के क्वेश्चंस के ऊपर, तो हम लोग एक अलग से क्लास अरेंज कर सकते हैं, ठीक है। उसका नाम डे 44 ही रखा जाएगा, ठीक है ना बच्चों। लाइव के अंदर थोड़ा सा टाइम ज्यादा लगता है तो मैं ये बेमानी करूंगा, आप ये मत कहना कि सर आपने 45 का नाम लेके 46 वीडियोस तक पहुंचा दिया क्लासेस को, नहीं, उसका नाम डे 44 ही रखेंगे। बट ये आप लोगों की रिक्वेस्ट के ऊपर डिपेंड करता है। अब आप लोगों की रिक्वेस्ट का मतलब है जो एक दो बच्चे देख रहे हैं, है ना। मैं तो उम्मीद करता हूं कि ये वीडियोस देखें लोग यार, आए जुड़े इनसे। बट ठीक है, अब वैसे भी खत्म होने वाला है तो मैं इसलिए ज़्यादा जोर भी नहीं लगाता। I do not want to teach people with respect to NEET on this channel. If you really want कि बच-, आ, सर हमें NEET के लिए पढ़ाओ, NEET के लिए पढ़ाओ, NEET के लिए पढ़ाओ, NEET के लिए पढ़ाओ, तो मैं NEET मेंटर्स करके एक चैनल है which is sponsored by Unacademy, ठीक है ना, आप उसके ऊपर ध्यान मत देना। सो, उस चैनल के ऊपर आप लोग मुझे फॉलो कर सकते हैं, वहां पर मैं बिल्कुल शुरुआत से लेकर आखिरी तक पूरा का पूरा सिलेबस पढ़ा रहा हूँ, बिल्कुल एज it is जैसे मैं यहाँ पर पढ़ाता हूँ, कोई बेमानी नहीं है इसके अंदर, ठीक है ना। और आप अनअकैडमी के प्लेटफॉर्म पर मुझसे पढ़ सकते हैं। ये कोई ऐसा प्रमोशन नहीं है, ये जस्ट मैं आपको बता रहा हूँ कि इस चैनल के ऊपर अब ये सब कचरा नहीं मिलेगा आपको, ठीक है ना। NEET के लिए पढ़ाना, ये पढ़ाना, वो पढ़ाना, पढ़ा चुका, थक चुका हूँ मैं बिल्कुल एकदम, ठीक है। चलो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास के अंदर। Till then tata, bye bye, see you all.